हेलो फ्रेंड्स, आपका पुनः एक बार स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पे। और आज हम लोग प्राचीन भारत देखेंगे और उनमें जो महत्वपूर्ण चीज़ें हम लोगों को देखनी है वो ये है कि प्राचीन भारत में महिलाओं की स्थिति, यानी महिलाओं की क्या स्थितियाँ रही है प्राचीन काल में, उन तमाम चीज़ों को देखेंगे। और इसी वीडियो में हम लोग देख पाएंगे कि महिलाओं के संदर्भ में जो कहा जाता है कि प्राचीन भारत में स्थितियाँ ठीक थी, मध्यकाल आते आते उनकी स्थितियों में गिरावट आती है, और फिर आप देखेंगे आधुनिक काल तक की स्थितियों को हम लोग बारी बारी से, लेकिन हम लोग इस वीडियो में प्राचीन भारत में महिलाओं की स्थिति को देखेंगे, फिर आगे के वीडियो में हम लोग मध्यकाल और आधुनिक काल में स्त्रियों की स्थिति कैसी रही उन तमाम चीज़ों को देखेंगे। देखिए, यहाँ से हर एक बार ugc_net की परीक्षा हो या फिर आप किसी यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट या एमए की त-, में आप पढ़ रहे हो तो वहाँ पे सवाल इससे बनते हैं। और इसलिए भी हमें जानना चाहिए कि चूँकि आप प्राचीन भारत के समाज में महिलाओं की स्थितियों को अगर नहीं समझ पाएंगे तो फिर मध्यकाल और आधुनिक काल में स्थितियों का जो कंट्रीब्यूशन है उसे आप नहीं समझ पाएंगे। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो इसमें हमारा अप्रोच ऐसा रहेगा कि सबसे पहले हम लोग जो आप जानते हैं प्राचीन भारत में हम लोग पहले सिंधु घाटी सभ्यता को पढ़ेंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर आपका वैदिक काल आ जाएगा, वैदिक पीरियड, और उसके बाद आप जो इसमें पढ़ेंगे आप वैदिकोत्तर काल, जिसमें आप देखते हैं कि बुद्ध हैं, जैन हैं, महावीर स्वामी, इन तमाम जो कि धार्मिक पंथ हुए, यानी धार्मिक सुधार आंदोलन जो प्राचीन भारत में चला, यानी उसमें हम लोग इसको देख लेंगे। फिर आप देखिएगा मौर्य काल में, मौर्यन पीरियड में हम लोग देखेंगे मौर्यन पीरियड में स्थिति क्या रही। फिर आप देखेंगे पोस्ट मौर्य, मौर्यन पहले देख लेंगे, उसके बाद आप देखिएगा मौर्य के बाद मौर्योत्तर काल जो आ जाता है उसमें स्थिति क्या रही, फिर गुप्ताज पीरियड में क्या स्थिति रही। तो इस तरह हम लोग पीरियड वाइज इसको देखेंगे। चूँकि आप जब तक पीरियड वाइज इसे नहीं देखेंगे तब तक ये समझ में नहीं आएगा कि किस काल में क्या थी। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। ऐसे आप जानते हैं कि स्टोन एज से हमारा इतिहास आरंभ होता है। तो स्टोन एज में देखिएगा वहाँ पे बहुत ज़्यादा इसमें चर्चाएं करने की बातें इसलिए भी नहीं है क्योंकि उसमें जो भी साक्ष्य हमें या जो भी प्रमाण मिलते हैं वो आधे अधूरे हैं, वो एक तरह से पुरातत्विक साक्ष्यों पे ही आधारित है और हम उसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं कर पाते। फिर भी आप देखेंगे स्टोन एज यानी पाषाण काल में आप देख पाएंगे कि पाषाण काल के समय क्या होता है कि जो भी पेंटिंग किए जाते हैं स्टोन एज में, उस समय महिलाओं की, उस समय महिलाओं का भी पेंटिंग किया जाता है। तो यानी उस समय एक तरह से ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि महिलाओं की स्थिति ठीक-ठाक रही होगी। महिलाओं का जो कंडीशन होगा वो ठीक ठाक बेटर होगा, अच्छा रहा होगा स्टोन एज के समय में। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी है नहीं, तो इसलिए यहाँ पे ज़्यादा जानने की आवश्यकता भी नहीं है। मेन जो आरंभ हो जाता है इतिहास में आप देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता के समय क्या स्थिति थी महिलाओं की, तो उसको अब समझना है। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता आप जानते हैं कि इसका पीरियड जो होता है लगभग 2500 से, हर एक किताब में अलग अलग है, लेकिन सत सत्रह सौ पचास बीसी यानी ईसा पूर्व तक इसका कालखंड माना जाता है, जो कि एक माने प्रमाणिक है और मान्य है ये कालखंड। सत लगभग 2500 से 1750 ईस्वी पूर्व का काल जो है इसको बोला जाता है सिंधु घाटी का काल। तो इस काल में आप देख पाएंगे क्या होता है कि महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी रहती है, इसलिए अच्छी रहती है या इसका प्रमाण कैसे मिलता है, तो इस सभ्यता को ही बोला जाता है मातृसत्तात्मक सभ्यता, यानी महिलाएं ही पूज्य हैं, यानी महिलाओं की कंडीशन जो होती है समाज में वो पुरुषों की तुलना में अच्छी रहती है, ये इसके बारे में बोला जाता है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। और इस समय आप देखिएगा महिलाओं की कई एक मूर्तियाँ पुरुषों की तुलना में सबसे ज़्यादा महिलाओं की ही मूर्तियाँ इस समय मिलती हैं। मूर्तियाँ भी पुरुषों की तुलना में महिलाओं की ज़्यादा इस समय बनती हैं। फिर आप देखेंगे कुछ मूर्तियाँ जो है मोहनजोदड़ो से आप देखेंगे कांसे की मूर्ति की नर्तकी की मूर्ति मिली है। इस तरह से आप देख पाइएगा कि महिलाओं की स्थिति अच्छी थी और इस समय महिलाएं क्या है साज सज्जा पर ध्यान देती थी, जैसे कि चंदोदड़ों से आप देखिएगा लिपस्टिक का साक्ष्य, पाउडर का साक्ष्य, ये तमाम चीज़ों, काजल का साक्ष्य, इन साक्ष्यों के आधार पर ये बोला जाता है कि इस समय कहीं ना कहीं महिलाओं की स्थिति बेटर और अच्छी रही होगी, इसीलिए इस काल को मातृसत्तात्मक काल यानी मातृ प्रधान सभ्यता या दौर कहा जाता है। इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को मातृ सत्तात्मक सभ्यता बोला जाता है, मातृसत्तात्मक सत्तात्मक सभ्यता बोला जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। इसीलिए इस दौर को मातृसत्तात्मक या मातृ प्रधान सभ्यता के रूप में जाना जाता है। फिर आ जाइए अब हम लोग देखते हैं ऋग्वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल वै देखिए पहले तो हम लोग को ये समझना अब होगा कि वैदिक काल, वैदिक काल कब से कब तक माना जाता है। तो वैदिक काल को दो भाग में बांटा जाता है। देखिए एक होता है ऋग्वैदिक काल और दूसरा होता है उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल जो है, ऋग्वैदिक काल जो आप देख पाते हैं ये 1500 से 1000 बीसी का होता है। 1500 से 1000 बीसी तक के काल को ऋग्वैदिक काल बोला जाता है। उसके बाद आप देखिएगा उत्तर वैदिक काल। तो उत्तर वैदिक काल कब से कब तक? उत्तर वैदिक काल आप देखेंगे कि 1000 बीसी से ये काल 1000 बीसी से 600 बीसी तक का काल को उत्तर वैदिक काल माना जाता है। तो इस समय स्थितियाँ क्या थी अब उसे देखते हैं, यानी वैदिक काल में स्थितियाँ क्या थी। तो देखिए ऋग्वैदिक काल, तो ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों के बारे में बोला जाता है ये स्वर्णिम काल था। ऋग्वैदिक काल जो है स्त्रियों की स्थिति के लिए स्वर्णिम काल था। इसमें कहा जाता है कि महिलाओं की स्थिति काफ़ी अच्छी थी।
इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, इस दौर में जो कि ये जो दौर है ऋग्वैदिक काल का, ये 1500 बीसी से 1000 बीसी तक का जो दौर है, इसमें कहा जाता है कि महिलाओं को इस दौर में धन संबंधित यानी कि उसको पुरुष के समान आर्थिक जो मान्यताएँ थी वो नहीं थी, यानी संपत्ति का अधिकार उसको पुरुषों के समान नहीं था महिलाओं को, लेकिन अन्य अधिकार थे। जैसे कि आप देख पाएंगे इस काल में इनको जो है उपनयन संस्कार करने का अधिकार था। महिलाएं उपनयन संस्कार करती थी इस समय, इस समय महिलाओं का उपनयन संस्कार होता था। कब? ऋग, ऋग्वैदिक काल में इस समय महिलाओं का उपनयन संस्कार होता था। दूसरी बात ये ध्यान रखिएगा कि इस समय महिलाओं की जो आर्थिक स्थिति थी यानी उनको धन संबंधित जो अधिकार थे वो प्राप्त नहीं थे। तीसरी बात ये ध्यान रखेंगे इसमें कि इस समय की कुछ महिलाएं जो हुई जिन्होंने मंत्रों की रचना की, यानी ऋग्वैदिक मंत्रों की रचना जो है इस समय की कुछ महिलाओं ने किया, यानी कुछ विदुषी महिलाएं इस काल की हुई, तो वो कौन-कौन सी हैं, तो उनको थोड़ा एक दो नाम देख लीजिए। जैसे पहला नाम आप देखिए सची है, उसके बाद देखिएगा पोलोमावी है, पोलोमा, पोलोमी, सॉरी पोलोमी है, पोलोमी, सची, उसके बाद आप देख पाइएगा पोलोमी, सची, उसके बाद वि-, विसपला, उसके बाद आप देखेंगे घोषा है, और उसके बाद आप लोपामुद्रा। ये महिलाएं जो होती हैं ये इस काल की ऋग्वैदिक कालीन विदुषी महिलाएं हैं जिन्होंने अपना कार्य मतलब विद्वतापूर्ण कार्य किया था। उसके बाद इसी में एक और दो महिलाओं का नाम जान लीजिए आप, जैसे कि एक महिला का नाम है मुदगलानी और एक है वि-, विसपला। विसपला और मुदगलानी ये दो महिलाएं थी जो योद्धा महिलाएं थी। तो आपसे पूछा जाएगा कि कौन महिलाएं दो ऋग्वैदिक कालीन हैं जो कि योद्धा महिलाएं थी, तो वि-, तो विसपला और मुदगलानी, इसको भी लिख दें हम, मुदगलानी। ये दो महिलाएं हैं जो कि योद्धा महिलाएं, यानी इन्होंने युद्ध में भाग लिया था ये दो महिलाओं ने। तो इस समय की कुछ महिलाएं हैं और इस समय की स्थितियां जो महिलाओं की थी वो सर्वोत्तम यानी सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी स्वर्णिम काल माना जाता है स्त्रियों की दशा को ध्यान में रखते हुए। अब आ जाइए हम लोग देखते हैं उत्तर वैदिक काल। तो उत्तर वैदिक काल में क्या होता है, महिलाओं की स्थितियां कैसी रहती है, अब उन चीज़ों को अब देखते हैं हम लोग। तो उत्तर वैदिक काल का पहले टाइम पीरियड आप देखिएगा तो ये जो होता है एक हज़ार बीसी से एक हज़ार बीसी से छः सौ बीसी का जो कालखंड है ये उत्तर वैदिक काल के नाम से जाना जाता है। एक हज़ार बीसी से छः सौ बीसी का कालखंड उत्तर वैदिक काल के नाम से जाना जाता है। इस समय भी महिलाओं की स्थिति जो होती है वो संतोषजनक यानी ठीक ठाक रहती है। उसके बाद देखिएगा आप इसी समय महिलाएं जो है शास्त्रार्थ भी करती हैं, यानी महिलाओं की स्थिति इस समय अच्छी तो होती है, कुछ विदुषी महिलाएं जो हैं वो शास्त्रार्थ यानी पुरुषों के साथ ये अस्त्र शस्त्र के बारे में, अस्त्र शस्त्र नहीं, यानी अपने ज्ञान का मतलब उसके साथ एक तरह से संवाद होता है, यानी शास्त्रार्थ होता है कि कौन विजयी होता है। तो उसमें देखिएगा गार्गी जैसी महिलाओं का नाम आता है, फिर मैत्रेयी है, गार्गी है, अत्रेय है, वेदवती है, और उसके बाद देखिए कांस्कृत सनी है। तो ये तमाम महिलाएँ जो हैं जिन्होंने इस समय शास्त्रार्थ किया। तो कुछ महिलाओं का नाम हम लिख देते हैं चूँकि वो याद रहेगा तभी। तो चलिए वो महिलाएँ कौन-कौन हैं तो उनको लिखते हैं हम लोग, पहले उसको देख लीजिए। पहले तो आप देखिएगा गार्गी के बारे में कहा जाता है इन्होंने याज्ञवल्क्य के साथ शास्त्रार्थ किया था, और याज्ञवल्क्य और इनका शास्त्रार्थ के बारे में चर्चा जो है बृहदारण्यक उपनिषद में किया गया है कि याज्ञवल्क्य और गार्गी के बीच शास्त्रार्थ हुआ था। तो पहले वो गार्गी है सबसे, ये विदुषी महिलाएँ हैं, इनको ये काफ़ी ज्ञानी थी उस समय की महिलाओं में। उसके बाद देखिएगा गार्गी के बाद है मैत्रेयी है, मैत्रेयी, गार्गी, मैत्रेयी। उसके बाद आप देखिएगा कि इस समय की महिलाएँ अत्रेयी हैं, अत्रेयी। तो ये सभी महिलाएँ हैं, और भी महिलाएँ हैं लेकिन मेन जो है उसको देखिएगा गार्गी, मैत्रेयी, उसके बाद आप देखें अत्रेयी, ये सभी महिलाएँ हैं जो कि उत्तर वैदिक कालीन महिलाएँ जिन्होंने, जो कि विदुषी महिला के रूप में जानी जाती है। इस समय महिलाओं की स्थिति में कुछ गिरावट भी आए, इस समय जो उनके अधिकार थे वो कुछ सीमित भी हुए, जैसे कि ऋग्वैदिक काल में उनकी स्थितियाँ कुछ ठीक थी, तो अब महिलाएँ, महिलाओं की स्थिति में भी परिवर्तन होता हुआ दिखता है। फिर आप देखिएगा स्त्री को ना तो स्वयं पर अधिकार है और ना ही उसके उत्तराधिकार पर अधिकार है। ये शतपथ ब्राह्मण में मतलब महिलाओं के बारे में कहा गया है। और अर्थवेद में कहा, अथर्ववेद में कहा गया है कि अविवाहिता का जीवन विपत्ति का स्रोत है, यानी जो महिलाएँ शादी नहीं करती हैं उनका जीवन जो होता है वो विपत्ति के रूप का ही स्रोत है, यानी उससे विपत्ति आती है। फिर आप देखिएगा मैत्रायणी जो संहिता है, यानी मैत्रायणी उपनिषद, उपनिषद इसको आप नोट कर लीजिएगा चूँकि यहाँ से सवाल पूछे गए हैं। मैत्रायणी उपनिषद में एक चर्चा है, क्या चर्चा है उसको आप देखिएगा। मैत्रायणी उपनिषद, उपनिषद तो इसमें क्या चर्चा है आप देखिएगा कि महिलाओं के बारे में कहा जाता है मैत्रायणी उपनिषद में स्त्रियों को जुआ एवं शराब के योग बताया गया है, यानी महिला को बताया गया कि ये इस जुआ और शराब के ही समान है, यानी स्त्रियों की तुलना जो है जुआ और शराब के रूप में मैत्रायणी उपनिषद में किया गया है, जो कि उत्तर वैदिक कालीन उपनिषद है उसमें किया गया है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए उत्तर वैदिक काल में मतलब आप देख रहे हैं जहाँ स्वर्ण काल था ऋग्वैदिक काल, जहाँ हड़प्पा में आप देखिएगा महिला मातृ प्रधान समाज था। उसके बाद देखिएगा वैदिक काल में पुरुष प्रधान समाज हो जाता है, यानी पुरुषों का वर्चस्व होने लगता है। आपका ये ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक मंत्रों में देखिएगा बेटे की प्राप्ति के लिए, पुत्र प्राप्ति के लिए कई एक मंत्र रचे गए हैं और कई एक अनुष्ठान किए जाते थे जो कि मतलब पुत्र प्राप्ति के लिए। फिर आप देखिएगा कुछ, लेकिन तब भी ऋग्वैदिक काल में कुछ महिलाएँ विदुषी हुई, उसी तरह उत्तर वैदिक काल में भी कुछ महिलाएँ विदुषी हुई, जैसे मैत्रेयी हैं, गार्गी हैं, अत्रेयी हैं, ये सभी। लेकिन मैत्रायणी उपनिषद में क्या बोला गया कि जुआ और शराब के समान ही महिलाओं को बता दिया गया। उसके बाद देखिए शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ जो है, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ, तो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में ये कहा जाता है कि महिलाओं को पुरुष का अर्धांगिनी बताया गया, यानी स्त्री और पुरुष को मतलब आधा अंग, जैसे अर्धनारीश्वर का है ना, आप जैसे जानते होंगे भगवान शिव को अर्धनारीश्वर के रूप में भी जाना जाता है, यानी आधा पुरुष यानी शिव और आधा पार्वती। उसी तरह शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में ये बताया गया है कि महिलाएँ जो है, स्त्रियाँ जो है वो पुरुष की अर्धांगिनी है। तो ये शतपथ ब्राह्मण की बातें हैं। उसके बाद आप आ जाइए, यानी उत्तर वैदिक काल में स्थितियाँ ठीक ठाक थी, लेकिन उसके बाद आप देखिएगा धीरे धीरे इस इनकी स्थितियों में गिरावट शुरू हो जाएगा। अब यहाँ से उत्तर वैदिक के बाद, उत्तर वैदिक काल के पश्चात आप देखिएगा महावीर और बुद्ध का जो आगमन होता है, यानी प्राचीन भारत में आप देखिए धार्मिक सुधार आंदोलन का जो आरंभ होता है, उस काल में स्त्रियों की स्थिति क्या थी। तो उस समय स्त्रियों की स्थिति भी ठीक ठाक थी, लेकिन बहुत अच्छी नहीं थी। अब यहाँ से यहाँ से यहाँ तक कि बुद्ध ने तो बोला भी था, जब आनंद ने उनसे यह अनुग्रह किया था कि महिलाओं को इसमें शामिल किया जाए, संघ में शामिल किया जाए, तब उन्होंने कहा भी था कि अगर महिलाओं को संघ में शामिल किया जाता है तो जो ये मतलब बौद्ध धर्म 500 वर्षों तक चलेगा, अगर महिलाएँ इस संघ में शामिल हो जाएंगी तो ये दो अढ़ाई सौ वर्षों में यानी आधे समय में ही समाप्त हो जाएगा। तो इससे ये समझ में आता है कि बुद्ध और महावीर के समय आते आते स्थितियाँ बदलती जा रही हैं और महिलाओं की स्थितियाँ अब धीरे धीरे गिरती जा रही हैं, यानी उनकी स्थितियों में गिरावट दर्ज किया जा रहा है। जैसे जैन साहित्य में भी दो महिलाओं की चर्चा है, जैन साहित्य में माही महावीर के काल में, यानी जैन साहित्य में आप देखिएगा दो महिलाओं का चर्चा है, वो कौन कौन, तो एक है सहस्त्रानिक, सहस्त्रानिक लिख देते हैं, सहस्त्रानिक, और दूसरी महिला जो है सहस्त्रानिक, उसके बाद दूसरी महिला जो है इसको ऊपर में लिख दें हम जयंती, जयंती। ये दो महिलाओं की चर्चा जो है महावीर की मतलब जैन साहित्य में की गई है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए आप बौद्ध के समय में, भगवान बुद्ध के समय की बात तो हमने कहा ही कि उन्होंने बताया ही था कि महिलाएं अगर संघ में शामिल होती है तो ये धर्म जो पाँच हज़ार वर्षों तक चलता है वो ढाई हज़ार वर्षों में ही यानी आधे समय में ही समाप्त हो जाएगा। उसके बाद आप देखिएगा बुद्ध ने एक बार आनंद को अपने प्रिय मित्र, मतलब उनके जो प्रिय शिष्य हैं आनंद, उनको उन्होंने कहा भी था स्त्रियों की ओर देखना ही नहीं चाहिए, यदि उन्हें आप देखते हैं, आप देख लेते हैं तो उन या बात उनसे कर लेते हैं तो वे स्वयं बात करें तो सतर्क, मतलब अगर वो बात भी करना, मतलब सीधा सीधा ये है कि स्त्रियों के तरफ ना तो देखना चाहिए, ना ही उनसे बात करना चाहिए। अगर महिलाएं आपसे बात करना चाहती है और करती हैं तो आपको सतर्क रहना चाहिए। ये बुद्ध ने अपने प्रिय मित्र, प्रिय जो उनके अनुयायी हैं, यानी उनके जो शिष्य हैं आनंद, उसको उन्होंने उपदेश दिया था। लेकिन तब भी आप देखिएगा बुद्ध काल में भी कुछ महिलाएं हुई, तो उनको भी देख लीजिए बौद्ध काल में महिलाएं कौन-कौन सी महिलाएं हुई। मेन मेन महिलाओं का नाम भी बता रहे हैं और कंडीशन भी आपको बताते जा रहे हैं, ताकि आपसे जो भी फैक्चुअल और कंसेप्चुअल चीज़ें कंसेप्ट के आधार पर पूछी जाए वो आप सही कर पाएँ, कर सकें। जैसे बुद्ध काल में देखिएगा सुभा, एक महिला का नाम है सुभा। उसके बाद देखिएगा सुभा के बाद देखिएगा सुमेधा, सुमेधा, उसके बाद आप देख पाएंगे सुमेधा, उसके बाद आप देखिए अनु अनुपमा, थेरी गाथा में इन सबों की चर्चा है, अनुपमा। तो ये सभी महिलाएं थी। उसके बाद आप देखिएगा जैसे कुछ महिलाएं हैं जैसे कि जो कि मतलब उस समय वेश्यावृत्ति का कार्य करती थी, तो आम्रपाली, इन तमाम महिलाओं की भी चर्चाएं आप देखिए बुद्ध काल में, यानी आप महाजनपद काल जब शुरू हो जाता है तो वहाँ पे आप देखिएगा उनकी भी चर्चाएं होती है। तो यानी इस समय महिलाओं की स्थिति धीरे धीरे गिरती जाती है। और आप ऐसे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, जब भगवान महा बुद्ध ही ये बात बोल रहे हैं कि महिलाओं से सतर्क रहना चाहिए और महिलाओं से बच के रहना चाहिए, तो स्थितियां तो धीरे धीरे इस समय तक आके गिर ही गई होंगी। तो ये स्पष्ट जानकारी हमें मिल जाता है। उसके बाद आ जाइए सूत्र और हम लोग देखते हैं महाकाव्य काल में। तो सूत्र और महाकाव्य काल में स्त्रियों की स्थिति क्या थी, तो इस समय स्त्रियों की स्थिति में काफ़ी प्रतिबंध लग गए थे और स्त्रियों की स्वतंत्रता पर काफ़ी प्रतिबंध इस दौर में लग गया। सूत्र काल में तो और ज़्यादा। इसमें आप देखिएगा, आप महाकाव्य काल में तो एक जगह वर्णित भी है, पत्नी अर्धांगिनी एवं सच्ची मित्र हैं, वह गुणों का स्रोत और आनंद एवं लक्ष्मी का रूप भी है, वह एकांत में मित्र तुल्य एवं परामर्श में पिता तुल्य है। यानी महिलाएं जो हैं वो जो है अर्धांगिनी के रूप में और एक अच्छी मित्र मतलब फ्रेंड के रूप में भी होती हैं, और वे गुणों का स्रोत भी हैं, वो अच्छे गुणों का स्रोत हैं। उसके बाद उस उनके बारे में कहा जाता है कि वो जब वो परामर्श उनसे लीजिएगा, जब वो आप उनसे जब कोई चीज़ के बारे में पूछिएगा तो वो पिता के समान है। तो इस तरह की बातें महाकाव्य काल में कही गई हैं भले, लेकिन स्त्रियों की स्थिति इस समय तक आते आते गिरती हुई नज़र आती है। फिर सूत्र काल में तो कई एक प्रतिबंध लग गए, महिलाओं को जो ये यज्ञोपवीत पहनने का अधिकार था वे सभी तमाम अधिकार छीन गए। वह प्रजा या मतलब उनका जो स्थिति था वो काफ़ी मतलब एक तरह से पहले से पहले की तुलना में काफ़ी गिर गया था। कब? सूत्रकाल आते आते। उसके बाद आ जाइए अब मौर्य काल। मौर्य काल में स्त्रियों की स्थिति कैसी थी तो उसको अब देखते हैं।
कौटिल्य, आप जो जानते हैं कि अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य विष्णुगुप्त भी इनको बुलाया जाता है। कौटिल्य ने महिलाओं के बारे में कहा है कि महिलाओं को तलाक यानी मोक्ष का अधिकार प्राप्त है, यानी उन्होंने दिया है कि कौटिल्य का मानना मतलब ये मानना था कि महिलाएँ जो है वो मोक्ष के अधिकारी हैं, यानी किसी पुरुष से तलाक ले सकती हैं, ये उनको अधिकार प्राप्त है। इसी समय आप देखिएगा मौर्य काल में कुछ महिलाएँ विदुषी महिलाएँ भी हुई और कुछ महिलाएँ अंगरक्षिका के रूप में हुई। चंद्रगुप्त मौर्य के कुछ अंगरक्षक के रूप में आप देखिएगा महिलाओं को नियुक्त किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, और उस समय महिलाएँ अंगरक्षक के रूप में भी रहती थी। फिर आप देखिएगा प्रशासनिक पदों पर भी महिलाएँ रहती थी, वो गुप्तचर का भी काम करती थी। तो इस समय आते आते मौर्य काल आते आते महिलाओं की स्थिति ठीक ठाक थी, यानी वो प्रशासनिक अधिकारी भी बनती थी और प्रशासन में भी उनका अधिकार होता था और कुछ कार्य करती थी वो। उसके बाद देखिएगा मौर्य काल के पश्चात आप मौर्योत्तर काल में आके देखेंगे तो महिलाओं की स्थिति में पुनः परिवर्तन देखने को मिलेगा। उस समय क्या होता है कि आप देखिएगा मौर्योत्तर काल में जब आप देखते हैं कि शुंग काल में आप देखिएगा एक तरह से शुंग काल में आप देखिए मनुस्मृति की रचना हुई। तो मनुस्मृति में आप देखेंगे ये चर्चा है कि महिलाएँ जो है वो पुनर् अगर महिला विधवा हो जाती है तो वो पुनर्विवाह नहीं कर सकती है। मनु ने ये अधिकार दिया है कि भाई जो महिलाएँ जो है अगर विधवा हो जाती हैं तो विधवा ही रहेंगी और उनको सर मतलब मुड़वाना पड़ेगा और उनको मतलब विवाह का अधिकार नहीं है। लेकिन अगर पुरुष विधवा होता है यानी उसकी पत्नी मर जाती है पुरुष की तो वो विवाह कर सकता है। ये कहीं ना कहीं महिलाओं की स्थिति स्थिति को कम करने योग्य बातें कही गई है उसमें। मनु ने मनु ने तो यहाँ तक कहा है कि भाई स्त्री जो है मातृ स्वरूप की पूजा की जानी चाहिए और स्त्रियों की जो हत्या करता है उसको प्राणदंड यानी मृत्यु दंड देना चाहिए। मनु अपनी स्मृति यानी मनुस्मृति में ये चर्चा है कि मतलब जो महिलाओं की हत्या करता है उसको मृत्यु दंड दे देना चाहिए। इसके अलावे महिलाओं की जो है वो मातृ रूप में पूजा भी करनी चाहिए, ये बातें इसमें कही गई है। फिर मौर्योत्तर काल में देखिएगा नियोग तथा पुनर्विवाह की प्रथा बंद हो गई। नियोग का अर्थ होता है, नियोग का अर्थ होता है कि जो महिलाएँ अपने संतान की प्राप्ति के लिए अपने देवर के साथ संबंध बनाकर संतान को प्राप्त करती हैं, यानी संतान प्राप्ति का कार्य करती है, मतलब तो इसे वही नियोग प्रथा बोला जाता है। तो इसके बारे में कहा जाता है कि आप देखेंगे मौर्योत्तर काल में ये प्रथा समाप्त हो गई और पुनर्विवाह की प्रथा जो था, जो हमने बताया भी आपको, पुनर्विवाह विधवा विवाह नहीं हो सकता है, तो ये प्रथाएँ भी इस समय समाप्त हो गई। तो ये दोनों ही चीज़ें आप देखिएगा कि मौर्योत्तर काल में आते आते समाप्त हो गई। लेकिन कुछ और मौर्योत्तर काल में आप देखें कि आप देखिएगा सातवाहन काल, तो सातवाहन काल में के बारे में कहा जाता है कि ये मातृस्तात्मक समाज था। सातवाहन सातवाहन काल के समय में महिलाओं की प्रधानता थी और जितने भी सातवाहन शासक हुए, जैसे गौतमी पुत्र पुलुमावी हुई, हुए, गौतमीपुत्र वशिष्ठी हुए, तो आप देखिएगा जित, जितने भी सातवाहन शासक कुछ कुछ मेन मेन होते हैं तो उन्होंने अपनी माँ का नाम अपने नाम के आगे लिखा है, यानी लिखवाने का कार्य किया है। तो इस तरह आप देख पाइएगा कि सातवाहन काल में महिलाओं की स्थिति काफ़ी सुंदर और ठीक ठाक थी। यानी ये दौर पुनः एक बार था हड़प्पा काल के बाद कि मातृस्तात्मक समाज का रूप देखा जाता है इस समय सातवाहन काल में, यानी महिलाओं की प्रधानता समाज में बन जाती है और महिलाएँ शासिका के रूप में, नागनिका जैसी महिलाएँ शासिका के रूप में कार्य करती हैं और पहली महिला होती है, महिला शासिका की होती है भारत की, जो कि वो शासन करती है अपना, मतलब अपने बेटे को की संरक्षिका बनकर। तो इस समय या इस दौर में आते आते महिलाओं की स्थिति में काफ़ी परिवर्तन देखने को आपको मिलेगा। उसके बाद आप आ जाइए गुप्त काल। तो गुप्त काल आप जान रहे हैं कि इस दौर में भी महिलाओं की स्थिति ठीक ठाक थी। इस समय भी कुछ महिलाएँ हुई जिनके नाम आप जानते होंगे, प्रभावती गुप्ता। प्रभावती गुप्ता जो हैं वो गुप्तकालीन, मतलब गुप्त काल की महिलाएँ हैं प्रभावती गुप्ता। तो इनका आप देखिएगा, ये शासन तंत्र वाकाटक राज्य का प्रशासन इन्होंने संभाला था प्रभावती गुप्ता ने, और इनका शासन तंत्र काफ़ी अच्छे ढंग से चला था, आप ये देख पाइएगा। फिर गुप्त काल में आप देखेंगे महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन ये भी देखा जाता है कि इसके अधिकार थोड़े और सीमित हुए। पहले जितने खुले अधिकार थे, जितने भी अधिकार थे, वो धीरे धीरे घटते जाते हैं और इस समय आते आते महिलाएँ एक तरह से राज मतलब राजघरानों में ही कैद होने लगती हैं, यानी वो घरों के अंदर ही कैद होने लगती हैं। उनको शिक्षा दीक्षा का अधिकार रहता है, जो कि शासक वर्ग की महिलाएँ होती हैं वो शिक्षा दीक्षा प्राप्त करती हैं। इस समय शासिका के रूप में भी प्रभावती गुप्ता का आप देखेंगे, उन्होंने प्रशासन को संचा प्रशासन को संचालित किया था। तो इस तरह उनके भी अधिकार होते हैं, बट लेकिन समाज की हर एक महिलाओं की स्थिति तो एक जैसी होती नहीं है। गुप्त काल आते आते उनकी स्थितियाँ परिवर्तित होती नजर आएंगी आपको। इसके बाद आप देखिएगा गुप्तोत्तर काल में कई एक छोटे छोटे राजवंश भारत में उभर के आए और उनमें महिलाओं की स्थितियों में आप देखेंगे काफ़ी बदलाव देखने को मिलेगा गुप्तोत्तर काल में। आप देखिएगा गुप्तोत्तर काल में ही आप देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि कश्मीर में ही शासन को देख लें तो कश्मीर में आप देखिएगा रानी दिद्दा हैं। उसके बाद आप देख पाएंगे कि रानी दिद्दा के पश्चात आप वहाँ कश्मीर में जो शासन करने वाली हैं महिलाओं में आप देखिएगा।
यश यशोवती हैं, सुगंधा हैं, सूर्यमती हैं, ये तमाम महिलाएँ जो हैं कश्मीर की रानियाँ हैं जिन्होंने वहाँ पे शासन किया था। तो इस इस तरह आप देख पाइएगा कि मतलब कश्मीर में भी कई एक महिलाओं ने शासन तंत्र को संचालित किया था। फिर उसी तरह आप देखिए गुप्तोत्तर काल में मंडन मिश्र की पत्नी जो है भारती, उन्होंने दार शंकराचार्य जो गुरु शंकराचार्य हुए उनसे शास्त्रार्थ किया था और शास्त्रार्थ में वो भले ही शंकराचार्य से पराजित हुई थी, लेकिन जैसे भारती जैसी विदुषी महिलाओं का भी चर्चा आप इतिहास में देख पाइएगा कि है, जो कि गुप्तोत्तर काल की महिलाएँ हैं। तो इन तमाम महिलाएँ हैं जिनकी कुछ महिलाएँ शासिका के रूप में, कुछ कुछ विदेशी महिला मतलब विदुषी के रूप में महिलाएँ हैं, तो इनकी चर्चाएँ आपको मिलती हुई नजर आएंगी। फिर आप देखेंगे पृथ्वीराज के साथ मेवाड़ का शासक जो है वो उसकी स्त्री जो है कुमार देवी, मेवाड़ का शासन तंत्र मतलब उनके साथ संभालती थी। तो तो ये भी चर्चाएं हमको इतिहास में मिलती है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। फिर आप देखें लोता नामक महिला जो है प्रतिहारी यानी द्वारपाल के रूप में थी, नासिक अभिलेख में उसका उल्लेख किया गया है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। फिर उड़ीसा में आप देखिए भोमकर वंश था, तो भोमकर वंश की भी कुछ महिलाएं हैं, जैसे गौरी हैं, गौरी देवी हैं। उसके बाद आप देखेंगे गौरी देवी के बाद दंडी महादेवी हैं, दंडी महादेवी हैं। तो ये महिलाएं जो हैं कि आप देखिएगा भोमकर वंश से संबंधित महिलाएं हैं। तो इस तरह आप देखिएगा कहीं ना कहीं दौर जैसे जैसे बढ़ता जाएगा महिलाओं की स्वतंत्रता में पाबंदियां लगती जाएंगी और महिलाओं की स्थितियां भी धीरे धीरे गिरती जाएंगी। तो इसको एक सामान्यतः एक शॉर्टली आप समझें तो सिंधु घाटी सभ्यता जहां मातृसत्तात्मक सभ्यता थी, महिलाओं की स्थिति बढ़िया थी, ठीक वैसे ही ऋग्वैदिक काल स्वर्ण काल के रूप में जाना जाता है महिलाओं की स्थिति को लेकर। इस समय सची, पोलोमामी, पोलोमी, उसके बाद विपसला, मुदगलानी जैसी महिलाएं हुई। ठीक वैसे ही उत्तर वैदिक काल में उनकी स्थितियां भी बदलती जाती है। जहां ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों को धन संबंधित अधिकार नहीं प्राप्त था, यानी स्त्री धन का अधिकार नहीं प्राप्त था, वहीं आप देखिए उत्तर वैदिक काल आते आते उनको ये उपनयन संस्कार का भी अधिकार से वंचित किया जाने लगता है। फिर आप देखेंगे मैत्रायणी उपनिषद जैसे उपनिषदों में जुआ और शराब के योग महिलाओं को बता दिया जाता है। ठीक वैसे ही शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में पुरुषों का अर्धांगिनी महिलाओं को बता दिया जाता है। तो धीरे धीरे आप देखें उत्तर वैदिक काल आते आते स्थितियाँ बदल जाती है। और फिर महावीर और बुद्ध के समय में भगवान बुद्ध ही तो बोल देते हैं कि भाई अगर ये जो 500 साल तक अगर बौद्ध धर्म चलता तो अब महिलाओं अगर महिलाएं अगर इस संघ में शामिल हो जाएंगी, यानी बौद्ध संघ में शामिल हो जाएंगी, तो ये 500 साल के तुलना में 250 साल में ही, यानी आधे समय में ही समाप्त हो जाएगा। तो ऐसा विचार बुद्ध का था। उसके बाद बुद्ध काल की कुछ महिलाएं हुई तो सुभा है, सुमेधा है, अनुपमा है जैसी महिलाओं का नाम मिलता है बुद्ध काल में। थेरी गाथा में इनकी चर्चाएं होती है। एक होता है थेर गाथा, एक थेरी गाथा। तो थेरी गाथा जो है महिलाओं से संबंधित है और थेर गाथा पुरुष से संबंधित है। ये बौद्ध ग्रंथ है, तो इसमें महिलाओं की चर्चा है। उसके बाद आप देखिए महावीर के काल में भी स्थितियाँ बदलती जाती हैं। इस समय जयंती नामक महिलाओं की भी चर्चा मिल जाती है। तो उसके बाद देखिए सूत्र काल आते आते स्थितियाँ तो और विकट हो जाती है और इस समय महिलाओं की स्थिति तो और मतलब बदल जाती है। आप देखिएगा सूत्र काल में कई एक पाबंदियाँ महिलाओं पे लग जाती है, उनके पुनर्विवाह का भी अधिकार उनसे छीन लिया जाता है। फिर आप देखेंगे उनको संपत्ति संबंधित अधिकार तो छीना ही जाता है, उनका पुनर्विवाह संबंधित अधिकार भी छीन लिया जाता है। ये तमाम चीज़ें उनके ऊपर अध्यारोपित कर दी जाती है, यानी स्त्रियों की जो स्वतंत्रता थी वह एक तरह से छीन होती चल जाती है। फिर आप देखें चंद्रगुप्त मौर्य के समय, यानी मौर्य काल आते आते स्त्रियाँ स्त्रियाँ प्रशासन में भी कार्य करती हैं। आप जैसे देखिएगा कि गुप्तचर के रूप में भी वो कार्य करती हैं। उसके बाद फिर आप देखेंगे चंद्रगुप्त मौर्य तो अपनी अपने आसपास में अपनी अंगरक्षिका के रूप में महिलाओं को ही नियुक्त करता था, तो इसकी भी चर्चाएं मिलती है। तो जिससे ये समझ में आता है कि स्त्रियाँ स्त्रियों की स्थिति इस समय ठीक ठाक रही होंगी। और उसके बाद आप देखिए मौर्योत्तर काल में आ, आके जब आप देखें मनुस्मृति की रचना हुई तो वहाँ पे भी महिलाओं के कुछ पाबंद लग गए और वहाँ पे आप देखिएगा महिलाओं को पुनर्विवाह इन तमाम चीज़ों से रोक लगा दिया गया। और जहाँ महिलाओं के बारे में मनु ने कहा था कि मनुस्मृति में ये चर्चाएं भी है कि महिलाओं का अगर कोई वध कर देता है, यानी महिलाओं की हत्या कर देती कर देता है कोई, तो उस हत्यारे को प्राणदंड दे दिया जाए, जैसी बातें भी इसमें चर्चित हैं। उसके बाद आप देखिएगा कि सातवाहन काल में महिलाओं की स्थिति काफ़ी अच्छी थी। पुनः एक बार आप देखें मातृसत्तात्मक समाज का स्थापना होता है भारत में और इस समय देखिएगा महिलाओं की स्थिति अच्छी हो जाती है। कुछ सातवाहन शासक हैं जिन्होंने अपने नाम के आगे अपनी माँ का नाम लिखकर ही शासन किया था। इसी काल में आप देखिए नागनिका जैसी महिलाएं हुई जो कि प्रथम भारतीय महिला शासिका बनी और इन्होंने शासन किया था अपने बेटे के संरक्षक के रूप में। तो इस तरह आप देख पाएंगे। फिर गुप्त काल में आप देखिए प्रभावती गुप्ता जैसी शासिका हुई, वाकाटक वंश से उसका संबंध स्थापित हुआ, यानी उसका विवाह वाकाटक वंश के साथ हुआ, वाकाटक वंश के राजा के साथ। और फिर आप देखिएगा कि वाकाटक वंश के राजा जो उसके पति थे उनका डेथ हो जाता है। उसके बाद प्रभावती गुप्ता वहाँ पे शासन संभालती हैं और वो शासन करती हैं। और फिर आप शंकराचार्य से जैसे शास्त्रार्थ की बात हमने कहा कि मंडन मिश्र की पत्नी जो है भारती, उनका हुआ था। तो ये जो प्रोसेस है, ये जो कंडीशन में लगातार गिरावट आती गई, वो आप आधुनिक काल तक देखते जाएंगे कि आधुनिक काल आते आते यहाँ तक महिलाओं की स्थिति में लगातार गिरावट दर्ज की गई है और देखी जाती है।
जब भारत की आज़ादी हुई उसके बाद महिलाओं की स्थितियाँ धीरे धीरे सुधार में आई। अभी भी महिलाएं पुरुषों से काफ़ी पीछे है, ये आप देख पाते होंगे। और आज भी उनको कई एक तरह की सुविधाएं सरकार के द्वारा मुहैया कराई जाती है ताकि वो पुरुषों के समकक्ष होकर कार्य कर सके। तो चलिए आज हमने कोशिश किया है कि आपको एक फ्रेम के रूप में, फ्रेमिंग के तहत आपको महिलाओं की स्थिति के बारे में परिचित कराया जाए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि अन्य लोगों को भी लाभ मिल सके इससे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।